Hello friends, welcome back to my video. और आज के इस वीडियो में हम लोग modern trend in Indian art के ग्राफिक्स को देखने वाले हैं। और आज का जो ग्राफिक है हमारा वो देवी है बाय ज्योति भट्ट। तो इसको हम लोग देखेंगे। तो अगर चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और चलिए हम लोग देख लेते हैं एक बार कंटेंट्स को। तो कंटेंट में सभी को पता है ये सारा हो चुका है हमारा। और ये modern trend in Indian art का मिनिएचर पेंटिंग भी हो चुका है, ग्राफिक्स का भी एक लेक्चर हो गया है जिसमें हमने पढ़ा था। और आज दूसरा लेक्चर इसमें हम लोग, पहले लेक्चर में हम चिल्ड्रन बाय सोमनाथ होरे हमने ग्राफिक्स देखा था, और आज के लेक्चर में देवी बाय ज्योति भट्ट ये Graphic Print देखने जा रहे हैं हम लोग। चलिए देख लेते हैं। अगर इस वीडियोज़ को आपने नहीं देखा अब तक इन सारे चैप्टर को, तो जाके जल्दी से एक बार रिवीजन कर लो, जिससे कि आपको फ़ायदा ही रहेगा। नोट्स कलेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर देना, लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Graphics of modern trend in Indian art में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं देवी। ये Graphic Print है जिनके आर्टिस्ट हैं ज्योति भट्ट। मीडियम क्या है? ब्रास सरफेस है, मतलब पीतल के सरफेस का इस्तेमाल किया गया है इसमें। अब पीरियड क्या है? मॉडर्न पीरियड है, नाइनटीन सेवनटीन में, 1970 में बनाई गई है, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। टेक्निक कौन सी है? इचिंग, इचिंग टेक्निक के हेल्प से बनाई गई है। इचिंग क्या होती है? एक टेक्निक होती है प्रिंट करने की, जो कि उस टाइम पे यूज की जाती थी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में क्या लिखेंगे हम लोग? The Devi illustrates the idea of fertility and the power worshipped as Shakti और देवी इन द तांत्रिक कल्ट। जो देवी का प्रिंट आपको दिखाया जाएगा, Graphic Print, वो क्या इलुस्ट्रेट करता है, क्या कन्वे करता है, तो उसमें आइडिया ऑफ फर्टिलिटी को कन्वे दिखाया गया है, मतलब प्रजनन की क्षमता को, फर्टिलिटी की क्षमता को दिखाया गया है, वहाँ पे आइडिया को दिखाया गया है। And power worshipped as Shakti और देवी इन तांत्रिक कल्ट, और कुछ तंत्र मंत्र की शक्तियाँ वगैरह भी आप इससे कन्वे कर रहे हो, इस ग्राफिक से आपको देखने को मिलेंगी। This power lies as Kundalini, a serpent in the female forms at the base of the spine, both in male and female. और ये जो पावर्स जो बात की गई है इस ग्राफिक्स में, वो पावर आपको कुंडलिनी को जगाना होगा तभी वो आपको मिलेगा वो पावर। और सरपेंट इन द फीमेल, और ये जो पावर है वो फीमेल में सरपेंट की तरह, सरपेंट मतलब सांप होता है, ठीक है, सर्प, उसी वर्ड से सरपेंट बना है, ठीक है ना। तो सांप जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखेगा और वहीं पे पावर जो होती है वो उसको जगाया जा सकता है तांत्रिक कल्ट के मेथड से, योग से भी जगाई जाती हैं, सिद्धियाँ जगाई जाती हैं। आपको पता ही होगा कि योग साधना अगर आप करते हो तो आपकी सिद्धियाँ जो है वो, मतलब आपको सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, आपकी कुंडलिनी जो है वो जाग जाएगी और इससे कि आपको बहुत ज़्यादा पावर मिल जाएगा। वही पावर की यहाँ बात की गई है। तो बड़े-बड़े ऋषि मुनि जो होते हैं वो होते थे, वो योग करते थे, तपस्या में लीन हो जाते थे और उनकी कुंडलिनी जागृत रहती थी, जिसके कारण उनके पास बहुत सारी पावर होती थी, वो कुछ भी बोलते थे वो हो जाता था। और मतलब आपने रामायण महाभारत देखा होगा, रामायण खासकर, तो आपको इन सब बातों का अच्छा खासा नॉलेज हो गया होगा, ठीक है ना।
तो ये सब योग के जरिए बिल्कुल पॉसिबल हो जाता है और बहुत लोगों का जाग जाता है कुंडलिनी, जो बहुत तपस्या करते हैं, योग करते हैं। तो इसलिए बोला जाता है कि योग सभी को करना चाहिए, ना कि ये पावर जागे अथवा ना जागे, हेल्थ के लिए बहुत सही रहता है। और अगर अच्छे से योग करे और कुंडलिनी जागृत हो गई तब तो भाई क्या ही बात है, तब क्या ही प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना, बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इस लेक्चर में। इसमें थोड़ा सा और जानना है, वो क्या है, the deep intaglio etching in black provides an artistic texture to the serpentine form. A brilliant bindi ornate the forehead of Devi whose open large eyes resemble the Durga image of Bengal from Bengal. तो देखिए ये जो इचिंग से बनाई गई है ये ग्राफिक, वो बहुत ही आर्टिस्टिक है, उसमें टेक्सचर वगैरह बढ़िया है, सर्पेंटाइन फॉर्म में, सांप के फॉर्म में आपको दिखेगा ये ग्राफिक। और इसमें जो आपको फेस वगैरह जो दिखेगा वो देवी का जो मतलब स्वरूप दिखेगा, वो बंगाल के दुर्गा माँ के देवी से लिया गया है, रिजेंबल किया गया, वहाँ से इंस्पायर होकर बनाया गया है ये ग्राफिक। और आपको इस देवी के फेस पे क्या है, बिंदी दिखेगी फोरहेड पे, एंड उनकी आंखें जो होंगी बड़ी होंगी और खुली हुई आंखें होंगी, और ये जो है बंगाल के दुर्गा माँ की इमेज से रिजेंबल होता है, ठीक है। तो ये रहा आपका देवी Graphic Print जो Modern trend Indian art है, उसका ये पूरा डिस्क्रिप्शन हो गया। एक बात मैं आपको यहाँ पे क्लियर बता देना चाहता हूँ कि अगर आप बुक पढ़ोगे, N C E R T पढ़ लो या फिर किसी भी पब्लिकेशन की बुक उठा के देख लोगे पेंटिंग की, तो आपको बहुत ज़्यादा डिफाइन करके बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया गया है। उतना डिटेल में हमें न जानना है क्योंकि हम फाइन आर्ट को सिर्फ एडिशनल सब्जेक्ट को लेके चले थे और हमें इसमें मात्र तीस नंबर का तो भाई थ्योरी लिखना है। और हाँ, भले वाइवा होता है इसलिए तो मैं आपको डिटेल में भी पढ़ा रहा हूँ, मैं पॉइंट पे पढ़ा रहा हूँ, मतलब पॉइंट आउट करके पढ़ा रहा हूँ, ये आपको पता ही होगा कि इतना मतलब ये आपको तीस से चालीस वर्ड में ये पूरा आ गया होगा स्लाइड, ठीक है। और आपको वहाँ अस्सी वर्ड्स में मिलेंगे पूरे बुक्स में डिस्क्रिप्शन वगैरह। तो उस अस्सी वर्ड में बहुत ज़्यादा एक एक चीज़ को जोर दिया गया है कि, कि क्या टेक्सचर था, क्या नहीं था, नहीं था, मतलब पूरा बताया गया है। लेकिन हमें उतना ज़्यादा डिटेल नहीं जानना है, लेकिन हमें क्या थीम है ये भी जानना है, जिससे कि हमें एकदम से ऐसा ना लगे कि हम सिर्फ रट रहे हैं। हमें समझना भी है पेंटिंग को कि क्या है इसका मतलब, कैसा ईयर है, मतलब पूरा टेक्निक्स वगैरह वो सारे प्रोसेस मैंने बताए हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने बहुत ज़्यादा पॉइंट आउट किया है कि टू द पॉइंट हो सके, और इसके लिए मैंने बहुत ही मेहनत करी है, बहुत ज़्यादा रिसर्च करके दो तीन बुक्स को मैं कलेक्ट करके एक साथ रख के पढ़ के खुद इस पर स्टडी करके मैंने ऐसे पॉइंट्स बनाए हैं। और आपके सामने ये सारे स्लाइड्स जो आप देख रहे हो ये मैंने बताए हैं। ये बहुत कड़ी मेहनत के बाद ये मैंने बनाया है, जिससे कि इसमें पूरा आपको क्लियर समझ में भी आ जा रहा है कि भाई ये क्या चीज़ का फिगर है, क्या कन्वे कर रहा है। और पॉइंट इतना अ, मतलब है कि आपको रटने में भी दिक्कत नहीं होगा, समझने में भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये आपको बता दे रहा हूँ जिससे कि आप लोग भी कन्फ्यूजन में ना रहें, ठीक है। और बहुत सारे जगह पे आप देख लोगे वीडियोज़ वगैरह में तो बहुत लंबी लंबी स्लाइड्स है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा दिया गया है, तो उतना हमें जानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उतना ज़्यादा नहीं आता है और उतना जानना मतलब आपको है तो आप देख सकते हो कहीं पे, ठीक है।
अब यहाँ पे हम लोग पेंटिंग को देख लेते हैं, सॉरी ग्राफिक्स को बार बार पेंटिंग मुंह से निकल जा रहा है क्योंकि पेंटिंग पेंटिंग पढ़ाते पढ़ाते आदत हो गया, बट ये ग्राफिक्स है तो आप देख सकते हो ये आपको दुर्गा माँ जैसी दिख ही रही होंगी, रिजेंबल कर रही होंगी। और यहाँ पे सर्प जैसा, ये सांप जो है, सांप जैसी ये ग्राफिक दिख रही होगी आपको, वही सरपेंट सरपेंट लिखा गया था उसमें। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये, ये तो गोला जो आपको दिख रहा है ये कुंडलिनी है जो जागृत, सॉरी कुंडलिनी गलती से बोल दिया मैंने। ये जो आपको दिख रहा है ये आइडिया दिखा रहा है फर्टिलिटी का, प्रजनन का आइडिया यहाँ पे शो कर रहा है, इससे आप समझ सकते हो, ठीक है ना, फर्टिलिटी का ये शो कर रहा है। और ये सो सर्प जो है, ये सर्प ऐसे ऐसे घूम रहा है, ये सब आपको ये कन्वे कर रहा है भाई, ये कुंडलिनी जागृत होगी तो पावर वगैरह का कन्वे कर रहा है। यहाँ पे बिंदी दिख ही रहा है आपको फेस पे, ओके, फोरहेड पे। तो ये रहा टोटल आपका Graphic Print, आई होप समझ में आ गया होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Hit like and share with your friends. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और फ्रेंड के साथ जरूर से जरूर शेयर करिएगा। और क्योंकि मैंने मेहनत बताई थी इस वीडियोस के पीछे तो आप समझ सकते हैं, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड हैव अ।